नमस्कार दोस्तों, Quality Hub India के इस प्रोग्राम में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम Risk और Uncertainty इन दोनों टर्मिनोलॉजी के डेफिनेशंस के बारे में जानेंगे और इनके की डिफरेंसेस के बारे में समझेंगे। लेकिन दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपको मैं बताना चाहूंगा कि Quality Hub India, जो कि government of India registered organisation है for training, consultancy and project management. दोस्तों, आप Quality Hub India ISO 9001 और 14001 यानी क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम और एनवायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम से सर्टिफाइड हो गई है। साथ ही साथ दोस्तों, हमने इंटरनेशनल एक्रेडिटेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबरशिप भी ले लिया है और अब दोस्तों Quality Hub India जो है आईएओ एक्रेडिटेड ऑर्गेनाइजेशन बन गई है। यानी कि दोस्तों, अब हमारे सर्टिफिकेट्स या हमारे प्रोग्राम जो हैं अब ग्लोबली वैलिड हैं। अब हमारे सर्टिफिकेट में आईएओ के जो लोगो हैं वो फीचर करेंगे। तो दोस्तों, देर ना करें, हमारे courses को ऑनलाइन एक्सप्लोर करें और अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेके जाएं। तो दोस्तों, आइए प्रोग्राम शुरू करते हैं और समझते हैं कि Risk और Uncertainty ये दोनों आखिर हैं क्या। दोस्तों, हमारे रोजमर्रा के लाइफ में अक्सर ऐसे बहुत सारे इंसिडेंसेस होते हैं जहां पर कि हमें Risk लेना पड़ता है। तो दोस्तों, Risk को हम समझ सकते हैं कि ऐसे कोई एक्टिविटी जहां पर कि कुछ पोटेंशियल हो लॉस होने का। अब ये जो Risk है ये Uncertainty के साथ बराबर नहीं है, यानी कि दोनों में डिफरेंस है। तो Uncertainty को हम बोल सकते हैं कि ऐसा कोई आउटकम जो आप प्रेडिक्ट कर रहे हो उसमें कितना एब्सेंस ऑफ सर्टेनिटी है, यानी कि आप कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, आपने एग्जाम दिया है और आप कितने सर्टेन हैं कि आप पास कर जाएंगे या उसकी Uncertainty कितनी है। यानी कि ऐसे बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जहां पर कि हम अनसर्टेन होते हैं कि आखिर होगा क्या। For an example, football match चल रहा है और हमारी Uncertainty है और हमें मालूम नहीं है कि कौन सा पक्ष जीतेगा। तो हम शॉर्ट में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। Risk जो होता है, यानी कि ऐसा कोई सिचुएशन जहां पर कि चांसेस बन रहा है हमारा कुछ लॉस होने का या कोई खतरा हो। इसके उलट जो Uncertainty है ये हमारा ऐसा कोई सिचुएशन बनता है जहां पर कि हम उसके आउटकम से पर्टेनिंग हम सर्टेन ना हो, यानी कि श्योर ना हो। फॉर एग्जाम्पल, मैंने डाइस को, यानी कि जो हम लूडो वगैरह खेलते हैं तो डाइस को हमने रोल कर दिया और मुझे पता नहीं है कि कौन सा नंबर आएगा, एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, चार आएगा, पांच आएगा, छह आएगा, ठीक है ना। तो हम अनसर्टन हैं हमारे रिजल्ट से।
भाई दोस्तों, सबसे पहले दोनों के कंपैरिजन को समझते हैं और कंपैरिजन को समझाने के लिए मुझे तो बेहतर तरीका नजर आता है कि दोनों का हम चार्ट के फॉर्म में डिस्प्ले करें। तो, तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं जो हम चार्ट को डिस्क्राइब करने वाले हैं, यानी कि हम दोनों के डिफरेंसेस को, यानी कि Risk और Uncertainty के डिफरेंसेस को हम अगर एक्सप्लेन करेंगे तो हम इनको इन फैक्टर को कंसिडर करते हुए हम इनको डिफरेंशिएट करेंगे। पहले हम उनके मीनिंग को समझेंगे और उसके बाद में हम असर्टेनमेंट को समझेंगे, फिर उसके बाद में दोनों के आउटकम के डिफरेंस को समझेंगे, उनको हम क्या कंट्रोल कर सकते हैं कि नहीं इसको समझेंगे, कैसे हम इनको मिनिमाइज कर सकते हैं इसको समझेंगे और उनकी प्रोबेबिलिटीज को भी हम समझेंगे। किनको? Risk और Uncertainty के दोनों के बीच के डिफरेंसेस को। तो पहले हम समझते हैं दोनों का मीनिंग क्या है। तो दोस्तों Risk का मीनिंग हो गया कि ऐसा कोई एक्टिविटी जहां पर कि हमारी प्रोबेबिलिटीज बन रही हो कि हम जीतेंगे या हारेंगे। फॉर एन एग्जाम्पल जनरली कहा जाता है यार जुआ मत खेलो, बहुत रिस्की है। यानी कि Risk क्या है? Risk है कि मैं जो पैसा लगाऊंगा वो मैं लूज करूंगा, यानी कि पैसा हारने की प्रोबेबिलिटी बन रही है, लूज करने की प्रोबेबिलिटी बन रही है, तो ये Risk है। सामने से ट्रेन आ रहा है और आप भाग के पटरी को पार करना चाहते हैं, तो कहा जाता है कि यार बहुत Risk है, भागो मत। तो किस चीज का Risk बन रहा है? यहां पर Risk बन रहा है, यानी कि प्रोबेबिलिटीज हैं कि आप जब भागेंगे और आपका कैलकुलेशन गलत हो गया तो ट्रेन आपको हिट करेगा, तो ये बहुत रिस्की सिचुएशन बन जाता है। और इसके उलट में अगर हम Uncertainty की बात करते हैं तो इसका डेफिनेशन क्या दिया गया है? Uncertainty implies a situation where the future events are not known, यानी कि क्या होने वाला है फ्यूचर में हम श्योर नहीं है। फॉर एन एग्जाम्पल हम बहुत श्योर नहीं है कि आज बारिश होगी कि नहीं होगी, हम बहुत श्योर नहीं है कि अभी इलेक्शन होने वाला है, कौन सी पार्टी जीतेगी, हम अनसर्टन हैं। फुटबॉल मैच हो रहा है, क्रिकेट मैच हो रहा है, हम अनसर्टन हैं कि कौन सा पक्ष जीतेगा। यानी कि Uncertainty हो गई कि ऐसा कोई इवेंट या ऐसा कोई एक्शन जहां पर कि हम बहुत श्योर नहीं हैं कि क्या रिजल्ट आने वाला है, क्या आउटकम होने वाला है, वो हो गया मेरा Uncertainty. और Risk क्या हो गया? मेरा प्रोबेबिलिटीज हो गया लूज करने की। तो ये हो गया मेन हमारा डिफरेंस या हमारी मीनिंग हो गई। सेकंड हमारा कंपैरिजन करने का एलिमेंट जो है वो है असर्टनमेंट। यानी कि दोस्तों हम Risk को मेजर कर सकते हैं कि कितना Risk है। तो जनरली आपने देखा होगा कि हम जो एफएमए वगैरह करते हैं उसमें हम Risk प्रायोरिटी नंबर निकालते हैं पुराने वाले वर्जन में, यानी कि अब नया वर्जन जो आ गया एआईजी और वीडीए का, उसमें हालांकि आरपीए नंबर को हटा दिया गया है, लेकिन फिर भी उसमें Risk एलिमेंट तो है ही, यानी कि Risk को मैं मेजर कर सकता हूं, तो उसमें मेरा प्रायोरिटी नंबर है, ठीक है ना। अब Uncertainty की बात करें तो इसको हम मेजर नहीं कर सकते हैं, यानी कि Risk जो है मेजरेबल है, आप इसको मीडियम हाई लो कर सकते हैं कैटेगराइज। Risk को नंबरिंग कर सकते हैं one to five scale, one to ten scale में, यानी कि Risk कैन बी मेजर्ड, लेकिन Uncertainty को आप मेजर नहीं कर सकते हैं। यानी कि बारिश होगी कि नहीं होगी, कितने आप सर्टन है कितने अनसर्टन है, इसको हम मेजर नहीं कर सकते हैं। अगला हमारा कंपैरिजन का एलिमेंट है दोस्तों आउटकम। तो आउटकम की अगर बात करें तो Risk हो गया, chances of outcomes are known. यहां पर Risk मुझे मालूम होता है कि क्या आउटकम हो सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने बताया था, ट्रक आ रही है, आप रोड को पार कर रहे हैं, Risk क्या है, आउटकम क्या हो सकता है, भाई आप बच के चले जाएंगे या तो ट्रक आपको हिट करेगी, यानी कि मुझे मालूम है कि क्या हो सकता है। जबकि Uncertainty में मुझे पता नहीं है कि आउटकम क्या होगा, आउटकम इज अननोन। और अगर कंट्रोल की बात करें तो Risk को मैं कंट्रोल कर सकता हूं, जबकि Uncertainty जो होती है ये अनकंट्रोलेबल होता है। अगला जो हमारा कंपैरिजन का एलिमेंट है ये है मिनिमाइजेशन। क्या हम इसको मिनिमाइज कर सकते हैं? तो यस, Risk को हम मिनिमाइज कर सकते हैं, लेकिन Uncertainty को हम मिनिमाइज नहीं कर सकते हैं। और हमारा फाइनल एलिमेंट जो है कंपैरिजन का वो है प्रोबेबिलिटीज। तो प्रोबेबिलिटीज की अगर बात करें तो Risk को हम असाइन कर सकते हैं कि उसकी प्रोबेबिलिटीज क्या है, Uncertainty को हम असाइन नहीं कर सकते उसकी प्रोबेबिलिटीज को, यानी कितनी प्रोबेबिलिटी है Risk की हम इसको कुछ नंबर असाइन कर सकते हैं। Uncertainty में, Uncertainty में इस तरह से हम उसको क्वांटिफाई नहीं कर सकते हैं, कोई नंबर उसको असाइन नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारे कंपैरिजन के मेन एलिमेंट्स हो गए, meaning, ascertainment, outcome, control, minimisation और प्रोबेबिलिटीज। और मैं आशा करता हूं कि इन सारे कंपैरिजन के एलिमेंट से आप Risk और Uncertainty के डिफरेंसेस को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस प्रोग्राम से आपको Risk और Uncertainty के डिफरेंसेस को समझने में आसानी हुई होगी, सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो दोस्तों अगर प्रोग्राम आपको अच्छा लगा तो उसे लाइक करना ना भूलें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों, और वीडियो का जो लिंक है अपने दोस्तों के साथ में, अपने कलीग के साथ में जरूर शेयर करें ताकि उनको भी कुछ सीखने का और हमसे जुड़ने का मौका मिले। और हाँ दोस्तों, हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग कम सर्टिफिकेशन प्रोग्राम का बेनिफिट जरूर उठाएं, हमारे पोर्टल को विजिट करें या गूगल प्ले स्टोर में जाके हमारे ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं और ऐप के थ्रू से भी आप courses को बाय कर सकते हैं, घर बैठे पढ़ सकते हैं और अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेके जा सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं Quality Hub India आपके ऑर्गेनाइजेशन में आके किसी तरह का ट्रेनिंग प्रोग्राम करें तो आप उसके लिए भी हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या किसी तरह के consultancy सर्विसेज पे, चाहे लीन मैन्युफैक्चरिंग इंप्लीमेंट करना हो, चाहे, चाहे Six Sigma इंप्लीमेंट करना हो, चाहे कोई बेस्ट प्रैक्टिस है जैसे कि बिजनेस एक्सीलेंस मॉडल हो गया, टीपीएम टीक्यूएम आपका इंप्लीमेंटेशन करवाना हो या सिस्टम सर्टिफिकेशन करवाना हो, आप उसके लिए भी Quality Hub India को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा साथ देने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर, जय हिंद।